Hello friends, welcome to my channel. देखिए, आज की वीडियो में मैं आपको ये डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। ये जो हमारा डिज़ाइन है ये हम किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जैसे कि लेडीज़ की कार्डिगन में, जैकेट में, gents sweater में डालिए, हाई नेक में डालिए, बेबी टॉप में डालिए, किसी भी चीज़ में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा हमारा और बनने में बहुत ही सुंदर लगता है और बिल्कुल आसान तरीके से हम ये डिज़ाइन जो है वो बनाएंगे और बहुत ही सुंदर सा हमारा ये डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपना जो बॉर्डर है वो बॉर्डर बना लीजिए, चाहे आप वो कैसा भी बना ले। उसके बाद उसके बाद हमारा ये सीधी साइड से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा और इसके हमें ये हमारा डिज़ाइन जो है वो दस सिलाइयों का डिज़ाइन है। और इसमें जो हमने फंदे लेने हैं, इसमें हमने ग्यारह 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 के मल्टीपल हम फंदे लेंगे, थ्री फंदे एक्स्ट्रा, तो ये डिज़ाइन हमारा अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। तो ये भी मैं आपको एक बार बता देती हूँ। जैसे कि ये हमने, ये हमारी केबल है और बीच में गैप के लिए हमने तीन फंदे रखे हैं। तो ये देखिए, तीन फंदे हमारे ये हो गए और आठ हमारे ये, तो ग्यारह फंदे हमारे ये हो गए। तो ग्यारह, फिर से हमारे ग्यारह और फिर से हमारे ग्यारह और ये थ्री फंदे एक्स्ट्रा। तो इस तरह से फंदे आप गिनेंगे तो ये फंदे अच्छे से एडजस्ट हो जाएंगे। मैं आपको फिर से बता देती हूँ, अगर आपका एक, दो या तीन फंदे अगर आपके एक्स्ट्रा होते हैं यानी फालतू होते हैं तो आप वो साइडों में एडजस्ट कर सकते हैं। बीच में हमने यही तीन तीन का गैप रखना है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, ये हमारी पहली सिलाई है। तो पहली सिलाई में तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागे को पीछे कर लेंगे और अब हम आठ फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागे को अपने साइड कर लेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागे को पीछे कर लेंगे और आठ फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। धागे को अपने साइड करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागे को पीछे कर लेंगे, आठ फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागे को अपनी साइड कर लेंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए, चाहे आपके कितने भी फंदे हों, आपने इसी तरह से फंदों को लेना है। ये देखिए तीन आठ तीन आठ इस तरह से हमने फंदे ले लेने हैं। तो यहाँ पे हमारी एक सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब आ गए हम अपनी दूसरी सिलाई यानी कि हमारी उल्टी साइड पे। तो यहाँ पे देखिए जो फंदे हमने तीन यहाँ पे उल्टे बनाए थे वो हम उल्टी सिलाई में सीधे बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने सीधे बनाए, धागा आगे करेंगे, आठ फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागे को पीछे कर लेंगे। फिर से हमारे ये तीन फंदे ये देखिए उल्टे थे, इनको हमने सीधा बनाना है, एक, दो, तीन। धागे को अपने साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे बनाएंगे। ये आठ फंदे हमारे उल्टे हो गए। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे फिर से हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागा अपने साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा पीछे कर लेंगे। लास्ट के हमारे तीन फंदे हैं, इनको हमने सीधा बनाना है। तो ये देखिए हमारी दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ गए हम अपनी तीसरी सिलाई पे। तो तीसरी सिलाई भी हमने पहली सिलाई की तरह ही बनानी है, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे कर लेंगे, आठ फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। धागा अपनी साइड करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे सीधे बनाएंगे। धागा अपनी साइड करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, आठ फंदे सीधे बनाएंगे।
लास्ट के हमारे तीन फंदे उल्टे बचे हैं, इनको हम उल्टा बना लेंगे। तो यहाँ पे तीन सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आगे चौथी सिलाई पे, चौ, चौथी सिलाई पे जो जैसा फंदा दिखता है हम वैसा ही बना लेंगे। सीधे पे सीधा, तीन फंदे हमारे सीधे हैं, आठ फंदे हमारे उल्टे हैं, फिर से हमारे आठ तीन फंदे सीधे हैं। तो इस तरह से हमारे एक सिलाई बनाने के बाद दूसरी सिलाई पे हमारे फंदे दिखने शुरू हो जाते हैं। तो हमें जैसा फंदा दिखता है वैसा ही बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी चार सिलाई कंप्लीट हो चुकी हैं। चार सिलाइयों में इस तरह से हमारा डिज़ाइन दिखना शुरू हो जाएगा। आ गए हम पांचवीं सिलाई पे, सीधी साइड है। ये भी हमने जैसे हमने तीसरी सिलाई बनाई थी वैसे ही बनानी है। तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, आठ फंदे सीधे बनाने हैं। फिर से तीन फंदे उल्टे, फिर से आठ फंदे सीधे, फिर से तीन फंदे उल्टे, आठ फंदे सीधे हैं। लास्ट के तीन फंदे उल्टे हैं, इनको हमने उल्टा बनाना है। ये देखिए उल्टी सिलाई को हमने पूरा उल्टा उल्टा ही बना, नहीं पूरा जैसे हमें जो फंदा दिखता है वैसे ही बना लेना है। तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं, तो ये तीन सीधे बना लिए, आठ फंदे हम उल्टे बनाएंगे। तीन फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे, फिर से तीन फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे।
लास्ट के हमारे तीन फंदे सीधे हैं तो इनको हमने सीधा बनाना है। तो ये देखिए छः सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ गए हम अपनी सातवीं सिलाई पे। तो सातवीं सिलाई भी हमें पाँचवीं की तरह ही निकालनी है। तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, आठ फंदे सीधे बनाएंगे। फिर तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, आठ फंदे सीधे बनाएंगे। तीन फंदे उल्टे, आठ फंदे सीधे। लास्ट के हमारे तीन फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बनाना है। उल्टी साइड से जो फंदा हमें जैसा दिखता है वैसा ही बना लेंगे। तीन फंदे सीधे हैं, इनको सीधा बना लिया, आठ फंदे हम उल्टे बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। आठ सिलाई के बाद देखिए हमारी ये नौवीं सिलाई है। तो ये ध्यान दीजिएगा, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन, धागा पीछे कर लेंगे। अब ये देखिए जो ये हमारे आठ फंदे हैं इनको हमने इस तरह से डबल करके बनाना है। ये देखिए इस तरह से डबल धागा हम इसके ऊपर इस तरह से घुमा देंगे। ये देखिए एक बार, दो बार, फिर से एक और ये दो। इन आठों फंदों को हमने इसी तरह से बनाना है। एक, दो, एक और ये दो, एक और ये दो, एक और ये दो। तो इस तरह से हमने डबल करके ये आठ फंदे बना लिए हैं। तीन फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। ये देखिए फिर से हमारे ये आठ फंदे हैं, तो इनको हमने डबल करके बनाना है। तो इस तरह से देखिए एक बार फिर आया धागा और ये दो, ये देखिए एक और ये दो, एक और ये दो, एक और ये दो, एक, दो, एक और ये दो, एक, दो, एक और ये दो। इस तरह से आठ फंदे हमने डबल करके बना लिए। तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर से हमारे आठ फंदे आ गए हैं, इनको फिर से हमने डबल करके बनाना है। ये देखिए इस तरह से एक और ये दो, एक और ये दो, एक और ये दो, इस तरह से डबल करके हम आठों फंदों को बना लेंगे। लास्ट के हमारे तीन फंदे उल्टे हैं तो इनको हम उल्टा बना लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये लास्ट सिलाई है, यहाँ पे हमारा डिजाइन बनेगा। तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं, धागा अपने साइड करना है। अब जो ये आठ फंदे थे हमने ये डबल करके बनाए थे, अब इनको हम खोल लेंगे उल्टे में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। ये देखिए इस तरह से ये हमारे आठ फंदे हैं। इस तरह से कर लीजिए इनको और वापस से हम इस सिलाई में इनको ले लेंगे आठों फंदों को। ये देखिए इस तरह से। अब ये देखिए जो हमारे ये आठ फंदे हैं, अब ये जो आगे के चार फंदे हैं इनको छोड़ के जो ये हमारे पीछे के चार फंदे हैं ये हम पहले बनाएंगे। तो कि हम कैसे बनाएंगे, उल्टे में ही। ये देखिए इस तरह से पांचवा फंदा लेंगे और इस तरह से हम इसको बना के इन चारों फंदों के ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। फिर से ये बनाएंगे दूसरा फंदा और इन चारों फंदों के ऊपर से इस तरह से हम गिरा देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब तीसरा फंदा, अब ये चौथा फंदा। तो चार फंदे हमने ये देखिए आगे वाले फंदों के ऊपर से इस तरह से गिरा दिए। अब ये चार फंदे हम बाद में बना लेंगे उल्टे में ही इस तरह से। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन। धागा अपने साइड कर लेंगे। देखिए फिर से आठ फंदों को हम खोल लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो ये देखिए इस तरह से आठों फंदों को खोल के हम इस तरह से खींच लेंगे और एक जैसे हम इनको बना लेंगे। अब वापस से हम इस सिलाई में इनको डाल लेंगे, देखते हुए कि कोई फंदा ना रह जाए। ये देखिए अब जो ये आठ फंदे हैं, इन चार आगे के चार फंदे छोड़ के जो ये पीछे के चार फंदे हैं इनको हम पहले बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से पांचवा फंदा हम इस तरह से उठाएंगे, इन चारों के ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। अब ये दूसरा फंदा बनाएंगे और इन चारों ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे।
तीसरा फंदा बनाएंगे, इन चारों के ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। अब ये चौथा फंदा बनाएंगे और इनके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। तो हमने चार फंदे बना दिए। अब ये चार फंदे और हम उल्टे बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपने साइड करेंगे और ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, आठ फंदे हमने फिर से खोल लिए, ये देखिए, और इनको हम इस सिलाई के अंदर ले लेंगे इस तरह से। अब इन चारों को छोड़ के ये जो पीछे के चार फंदे हैं इनको हम पहले बना लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये जो पांचवा फंदा है इस तरह से बनाएंगे और इन चारों फंदों के ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। फिर से ये वाला बनाएंगे, दूसरा फंदा इनके ऊपर से गिरा देंगे, तीसरा फंदा बनाएंगे और इन फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। फिर एक और फंदा बनाएंगे और यहाँ से हम गिरा देंगे। अब ये लास्ट के जो हमारे चार फंदे बचे हैं इनको हम उल्टा बना लेंगे। तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारे ये दस सिलाइयों का डिज़ाइन जो है वो बन के आ जाता है। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा हमारा ये डिज़ाइन बनता है फ्रेंड्स। आ, आप दस दस सिलाइयाँ बनाते जाएंगे तो इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन जो है वो बनता हुआ नज़र आएगा। बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा हमारा ये डिज़ाइन है। बहुत ही इजी से बनता है ये और किसी भी प्रोजेक्ट में हम इसको डाल सकते हैं। तो वीडियो जो फ्रेंड्स हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आए, हमारा डिज़ाइन अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। तो मिलते हैं।